हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ मिथलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूँ उधित एकेडिमी के यूटूब चैनल पे जैसा कि आप सुभी को पता है कि UP Polytechnic Group ENA Diploma in Pharmacy के इंटरेंस एक्जाम के तैयारी के लिए हम लोगोंने biology के model paper series को launch किया है जिसमें कि हम लोग फिलाल 2020 के model paper को solve कर रहे हैं और आज के इस video lecture में हम लोग 2020 के model paper का part 3 cover करेंगे जिससे कि हमारा 2020 तक का model paper खतम हो जाएगा फिर हमारे पास बचे का 2021 का model paper फिर एक साल का मेरे पास original previous year question paper का PDF है उसको भी मैं discuss करूँगा हिंदी मीडिया में भी है इंग्लिस मीडिया में भी है ठीक है वो previous year question paper तो आज हमारा ये model paper 2020 खतम हुआ फिर कल आपके दो classes आएगे एक morning में 9 बजे एक रात के 9 बजे जिसमें हम लोग 2020 के model paper को खतम करेंगे फिर उसके next day में हम लोग previous year question paper को भी खतम कर देंगे ठीक है बस आप चीजों को सारे चीजों को revise करते रहिए 500 प्लस प्रशनकाल सीरिज को भी revise करते रहिए और model paper series को भी आप खुद से back videos को 1.5x में देखते रहिए ठीक है ताकि आपको याद रहेगी तभी तो आप exam में question बना पाओगे ठीक है याद रखना बहुत जाता जरूरी है एक बार में चीज़े clear नहीं हो पाती है ठीक है तो आप सभी लोग उसे request एक वीडियो को जाता से जादा लोग like कर दीजे share कर दीजे ताकि हर एक जरुत मन्द बच्चों का पहुंच सके ठीक है चलिए हम लोग start करते है आपको बता द लिजे क्योंकि यहीं पर आपको क्लासिस को नोटिफिकेशन मिलते हैं साथ ही साथ है आपको PDF नोट्स भी मिलेंगे जो भी previous year question है उसका PDF नोट्स इसी टेलिग्राम चैनल पर मिलेगा और जो मेडिल पेपर पढ़ाई जा रहा है उसका भी PDF यहीं पर मिल रहा है ठीक है और quiz भी regular basis पर कराये जा रहे हैं तो आपको टेलिग्राम चैनल जोइन कर लेना चाहिए क्योंकि यह free of cost है आपके सहुलियत आपके मदद के लिए होता है ठीक है चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के class को अपने first question के साथ हमारा first question थोड़ा conceptual question है इसके लिए मैंने पूरे concept क तो cover किया ताकि इस तरीके के question यदि आपके exam में आये तो वो भी आप बना सके अगर same question ना भी आये तो ठीक है इसलिए आप थोड़ा से पहले question पढ़ेंगे question है रुधीर वर्ग O वाली इस्तरी AB रुधीर वर्ग के पूरुस के साथ साधी करती है तो उनके पुत्र का रु उनका यदि साधी होता है तो जो उनका पुत्र होगा उनका संतान होगा वो किस blood group का हो सकता है ठीक है ये concept को समझने के लिए सबसे पहले आपको एक concept को समझना पड़ेगा जिसको मैं थोड़ा से जूम करके दिखा देता हूँ ये class 12th biology के genetics का chapter से दिया गया है ठीक है देख कौनसी जीन आई जीन से रेगुलेट होता है किस जीन से आई जीन से और आई जीन के तीन प्रकार के अलील होते हैं एक होते हैं आई ए दूसरा होता है आई बी क्या होता है आई बी और तीसरा होता है स्मॉल आई क्या होता है स्मॉल आई ये तीन प्रकार का अलील होता है ठ ठीक है जैसे कि आपको अगर इतनी बाते समझ में नहीं आ रही है तो आपको चीजें याद रखने है क्या कि A B O Blood Group किस जीन से regulate होता है किस जीन से control होता है तो I जीन से और I जीन के कितने अलील होते हैं तीन अलील होते हैं कौन-कौन I A I B बनेगा यानि A B Blood Group बनेगा क्या बनेगा A B Blood Group बनेगा यदि I A और Small I क्या I A और Small I मिलेगा तो यहां पर Small I क्या होता है रेसिसिव होता है जो कि अपने character को नहीं express कर पाता है जिस कारण से Small I का कोई value नहीं रहेगा और यह सिर्फ A Blood Group ही ठीक है इसका मतलब समझ गेए यदि दोनों A A है तो A Blood Group A है B है तो A B Blood Group A है A है एगो I है Small तो Small I का कोई value नहीं होता है इस कारण से वो Blood Group A हो जाएगा किलियर अब उसी तरीके से I B I A तो एक B है, एक A है, मतलब AB blood group हो जाएगा, यदि AB दोनों है तो AB blood group हो जाएगा, यदि दोनों B है, तो B blood group हो जाएगा, यदि एक B है, एक small i है, मतलब उसमें यहाँ पर वही बात हो जाएगा, small i का कोई value नहीं, इस कारण से क्या हो जाएगा, B blood group हो जाएगा, अगर दोनों small i small i आ गया मतलब 0 0 नहीं कह सकते o blood group माना जाता है क्या माना जाता है o blood group माना जाता है ठीक है तो o blood group कैसे होता है जब दोनो small i हो ठीक है इस प्रकार से आप genotype यदि ध्यान रखेंगे तो आपका clear हो सकता है question आपको यह genotype ध्यान भी रखना कड़ेगा है जैसे आप देखे ए eight A मिलेगा तो A बनेगा Bir बी मिलेगा तो AB बनेगा ए और small i मिलेगा तो सिर्फ ए घी बनेगा क्योंके small आई को फरक नहीं पड़ता है फिर तो आप बना देंगे जैसे कि अब क्रॉस करने का तरीका मैंने पिछले क्लास में बताए थे लेकिन अगर मैं आपको को नहीं आता है तो मैं अभी भी बताऊंगा उसके लिए ट्रेंशन नहीं लेना है देखे बोला है फिमेल जो है महिला है वह ब्लड ग्रूप की है और हमने इसका मतलब है कि अब ब्लड ग्रूप होने के लिए दोनों का होना जरूरी है आई-े का भी और और आई भी एनिल का भी तो देखिए आपका क्या हो जाएगा कि एबी ब्लड ग्रूप के लिए दोनों है ना आई भी दोनों है तो इस प्रकार से अब मेल और फीमेल का हमारा जीनो टाइप आ गया अब यह आने के बाद हम एक तरफ क्या कर देंगे फीमेल का लिख देंगे क्या क्या है फीमेल का जीनो टाइप क्या क्या है क्योंकि ब्लड ग्रूप को है इसलिए दोनों आई हो जाएगा स्मॉल आई स्मॉल आई और फिर मेल का क्या है एबी ब्लड ग्रूप है तो दोनों होगा अब उसका क्या करेंगे हम लोग अब उसका क्या करेंगे अब उसका हम लोग cross कराएंगे तो देखे cross कराने का नियम क्या होता है इसको इससे कराते हैं फिर इसको इससे कराते हैं फिर इसको इससे कराते हैं clear इस प्रकार से cross होता है जैसे कि आपको मैं मिटा के समझाता हूँ कैसे crosses होंगी clear देखिए अब अब जो बात आते हैं जब i a को small i से करेंगे तो i a small i लिखाएगा ना ठीक i a को small i से करेंगे तो वो भी same हो जाएगा फिर i b को small i से तो i b i फिर i b को small i से तो i b i इसका मतलब है कि जो भी आपका दो ही तरीके का यहाँ genotype देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपका संतान है यहाँ पर यह जो box में जितने भी बने वो आपके संतान के genotype है तो इसका मतलब है कि जो भी genotype बन रहा है वो या तो i a small i बन रहा है या तो i b small i बन रहा है दो ही type का बन रहा है और i a small i का genotype कौन सा होता है यह genotype किस blood group का है a blood group का है क्योंकि मैंने बोला था ना कि small i का कोई value नहीं है तो a blood group हो जाएगा उसी तरीके से small i में भी क्या हो जाएगा blood group b हो जाएगा इस प्रकार से हमारा पता चल गया जब इसको cross कराएं तो आपका या तो संतान a blood group से होगा या तो संतान b blood group से होगा क्या तो होगा या तो संतान a blood group से होगा या तो संतान b blood group से होगा clear समझ रहा ना clear हुआ देखे ये question काफी conceptual आप यही चीज़ा आपको question में दे देखे महिला a b blood group से है पुरुस o blood group से है तब आप उसका genotype लिक करके इस तरह की से cross कराई है और answer लाई है ठीक है तो a blood group या फिर b blood group तो answer हो जागा a या फिर b दोनों में से कोई भी blood group हो सकता है क्या आपको समझ में आया अगर नहीं समझ में आया तो आप जो live देख रहे हैं नहीं न इस कारण से मैं यहां पर पूरे कोशिस क्या कि इतना कम टाइम है इसमें भी short way में थोड़ा सा आपको information दे दिया जाए कि आप यदि कोशिस करें तो आप से हो जाए इस प्रकार के question तो आपका answer क्या हो जाएगा option no.3 a या फिर b रूधिर बर्ग यह concept यदि आपने सीख लिया तो आप कितना भी question आ जाए कि महिला यह है बहुत बच्चे कंफ्यूज जाता है कि महिला यदि ap है पुरुस o है या फिर महिला a है पुरुस o है इस तरीके से कितना भी question आ जाए तो आप next question क्या है मीसोग्लिया किस संग के जनतूओं में होती है तो देखिए जो मीसोग्लिया क्या है तो आपको यह दिख रहा होगा जो मीसोग्लिया होता है एक प्रकार का gelatinous substance है gelatinous मतलब कहने का और तो चिपचिपा द्रब यह क्या है चिपचिपा द्रब है जो कि किस के अंधर पाया जाता है तो silan trata के अंदर पाया जाता है जैसे कि यह जो diagram दिख रहा है यह आपको hydra का diagram दिखाया जा रहा और hydra कि Гос Department के किस phylum से बिलुघ करता है तो silan trata से और silan trata का एक और नाम क्या है णीडेरिया है क्या है नीडेरिया है तो silan trata का ही characteristic प्रिस्टिक फीचर है कि उसमें मीजो गिया पाया यादा है क्या पाया जाता है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा silent xذا अगर निडेलिया देता तो आंσιर निडेलिया भी हो था क्यों कि सिलेंट्रेटा कोई एक और नाम क्या है निडेरिया भी है क्लियर हो गया ना चलिए नेक्स्ट क्वेशन आते हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेशन भी उसी टॉपिक से रेलेटेड है कि हाइड्रा का कोई भी टुक्रा पुनर उद्भवन कर सकता है यादि उसमें उपस्तित हो जैसे कि हमने पता है कि हाइड्रा में क्या होता है मोगुलन होता है यानि बडिंग होता है उसमें कोई भी टुक्रा या का है तो वो नया टुक्रा बन करके क्या कर सकता है कि फिर से वो एक नया हाइडरा बन सकता है क्या बन सकता है नया हाइडरा बन सकता है तो ऐसा क्यों है आपने पढ़ा है कि हाइडरा अभी हमने तुरन पता है कि वो किस से बिलोंग करता है सिलेंट्रेटा से बिलोंग करता है वो कहां पाया जाता है बाहे जनन अस्तर और अंतर जनन अस्तर के बीच में कहां बाहे जनन अस्तर और अंतर जनन अस्तर के बीच में पाया जाता है और यही तीनों करेक्टरिस्टिक फीचर के कारण हाइटरा में पुनर उद्भवन भी हो सकता है तो इस कारण से आप का अंसर हो जाएगा यह सभी कि हाइटरा का भी कोई भी टुकरा पुनरत दुबवन कर सकता है क्योंकि उसमें पाय जनन अस्तर भी है आंतरिक जनन अस्तर की उए उपस्तिती है और मीजो गिलिया की उपस्तिती होती है समझ रहे ना चलिए अब हम लोग नेक्स्ट कुशन पर आते हैं हमारा नेक्स्ट कुशन क्या है नेक्स्ट कुशन है हमारा द्वी निसेचन में त्री गुनित किंद्रक से किसका निर्मान होता है जैसे कि आपको एक डाइग्राम में दिखा रहा हूँ यदि आप क्लास 12 के च साथ क्लेड़ दीखेगा द्वी निसेचन यानि ड'T गवरल फटिलाइजियाशन किसका क्रेक्ट्रिस्टिक फिक्चर है ऐंज्यू इसपर्म का है जो कि यख़ इसपर्म myths क्या पाई जाता है और द्वी निसेचन के फलस्वरूप क्या बनता है है जब दवी निसेचन हो रहा primary-endosperm nucleus जो कि triploid होता है, यानि 3N होता है, त्रीगुनिद होता है, तो यह त्रीगुनिद केПрIntro के बारे में ही पूच रहा ए कि आखिर जो त्रीगुनिद है, वो किसमें convert हो जाता है, वो त्रीगुनिद जो है, वो किसमें convert हो जाता है, देखे, question क्या है, द्वी निसेचन में त्रीगुनित केंद्रक या या प्राइमरी इंडोस्पर्म नुकलियस त्रीगुनित केंद्रक है वो किसका निर्मान करता है तो यह जो प्राइमरी इंडोस्पर्म नुकलियस है त्रीगुनित है यह किसका निर्मान करेगा एंडोस्पर्म का किसका एंड सरुप आगे जो बनता है वो क्या बनता है इंडो स्पम बनता है और इंडो स्पम क्या होगा वो भी ट्रिपलॉइड होगा यानि तरी गुनित होगा फिर आप से पूछेगा कि जाइगोट जो है यानि जाइगोट जो है भुरून जो है वो किसमे तब्दिल हो जाता है तो व नहीं तो पोधा जब उगने लगता है तो उसको क्या करता है खाना रफोगी कराता क्या पोशन प्रवाइड कराता है ठीक है चलिए अब हम लोग नेक्ट कुशन पर आते हैं दो नेक्ट कोशन क्या है वास्त्विक गुही का जंतुओं में जंतुओं की देह भित्ती तता आहार नाल के बीच गुहा होती है किस से विक्सित होती है देखिये ऐसा है कि जो भी मन मनिश है आप मनिश का ही एक्जांपल ले लीजे उसमें यदि आपका आहार नाल है इसोफेγस है और ये आपका गरदन और पिर अपेक्ट के बीच का जो स्कैक हैं यह उस्पेस किस लेयर से बना होता है किस जर्मिन लेयर से किस जनन स्तर से बना होता है जैसे कि आपको पता है कि तीन प्रेकार के जननिस्तर होता है जर्मिनल लेयर होते हैं कौन-कौन सा बाहे जननिस्तर जिसको हम लोग एक्टोडर्मल कहते हैं फिर मध्य जननिस्तर जिसको मिजोडर्मल कहते हैं और फिर अंता जननिस्तर जिसको जो space बनता है वो किस layer से विक्षित होता है किस जनन इस्तर से तो मध्य जनन इस्तर से किस से मध्य जनन इस्तर से clear आपको ये चीज़े ध्यान रखनी है किस से मध्य जनन इस्तर से ठीक है चलिए अब हम लोग next question पर आते हैं हमारे next question है मानव में कपाल तंत्रीकाओं की संक्या होती है तो आपको सीधा सीधी याद रखना है कि मानव के कपाल में मानव के कपाल में तंत्रीकाओं की संक्या कितनी होती है 24 होती यानि 12 जोड़ी होती है 12 जोड़ी होती है जितने भी स्तन धारी है उसके तंत्रीकाओं में take one second हाँ सही बोल रहा हूं मैं मैमल्स जो भी स्त प्रवार होता है प्रवार क्या है क्या है किसको हम लोग क्या कहते हैं इंगलीज में संगई कैल्सियम कार्वोनीर का बना होता है किसका कैल्सियम कर्वोनीट का बनाता है ये हर्ड लेयर होता यह प्ररवार होता है वह किसमें होता है भाय्या तो मोलसका में dive का Exanche 1 एक दो एक बियान differentiate का भैला दूसरा है ओक्टूपस यह दोनों में ad जो संग है इसी के जनतू हो का एक characteristic फीचर आजिस्वे फीचर एक special फीचर है विसे में प्रवार पाया जाता है यानि नियर्फ has झापर को फेक्षि करता है तो आसर किया हो मोलास्का में किस में मोलास्का में सरीर के उपर किस संगे के जनतुव में प्रवार होता है तो मुलास्का में होता है ठीक है चलिए अब हम लोग next question देखते हैं हमारा next question क्या है गर्भ निरोधक की निम्न में से विधी है दीक जो गर्भ निरोधक विधी है वो दो प्रकार की होती है आपको पता होना चाहिए कि एक natural method ह होता है Cumical Method, और एक प्रकार का Barrier Method, नेचुरल Method, एक होता है Barrier Method और एक होता है चैमिकल Method, ठीक है मैं सबी Methods को Discuss यहां पे नहीं करूँगा क्योंकि अभी आपने पास उतना भी समय नहीं कि क्योंकि यह Topic काफी आदे गंडे का Topic है, लेकिन अभी मैं काम चलाओ बता सकता हूँ जितने options हैं देखिए जो natural method हैं उसमें से दो आपके option में हैं आवर्ती विधी और संभोग व्यवधान आवर्ती विधी को English में हम लोग कहते हैं periodic abstinence क्या कहते हैं periodic abstinence इसमें क्या होता है देखिए यहाँ पे जो तीनों हैं तीनों एक प्रकार का क्या गर्व यह होता है कि जब कोई लड़की देखें कोई भी लड़की है तो उसमें menstrual cycle होता है मासिक चक्र होता है और मासिक चक्र कितने दिन का होता है लगवग 28 से 22 से 28 दिन का होता है तो उसका जो मासिक चक्र है उसमें दसवे से 17 दिन कितना दसवे से 17 दिन क्या करता है पुरुस उसके साथ संभोग करने के लिए मतलब उसको मतलब संभोग से बचता है कितना दिन दस्वे से सत्रहवे दिन तक उसका मेंस यदी एक तारिक से स्टारिक से स्टारिक हुआ है तो एक तारिक से स्टारिक तक उसके साथ जो उसका मेल पार्टनर है उसके साथ वो सेक्स नहीं करे क्योंकि यह जो तस्वे से सत्रवे दिन है फर्टाइल प्रियड होता है क्योंकि बहुत ज्यादा चांस है कि इसी सात्वे दिन के बीच में अवियूलेशन होगा अवियूलेशन मतलब क्या होगा कि अंडानू बाहर निकलेगा ठीक है तो इस कारण से यहां पर लोग सेक्स को क्या करते हैं इग्णोर करते हैं सेक्स नहीं करते हैं तो इस थैक्षां से अपना रहा है तो आवर्ती वीदिक को यह होता है संभोगyu वयवधान जिसकों हम लोग CUITUS interruptus कहते हैं LOITUS interruptus कहते हैं inkोड़स interruptus ошकों English में कहते है इसमें क्या होता है कि जैसे की male partner है वो और female partner है sex कर रहे है ना सम्भूग हो रहा है और सम्भूग होने के दौरान ही क्या होता है कि male को पता चल पिした है से पहले वेजाइना से अपने पेनिस को बाहर निकाल लेता है मतलब इंटर कोच तो होता है लेकिन यहां से मिनिशनन होता है मतलब क्या होता है कि मेल घामिट फीम्य एज रिप्रोडेक्टिव ट्रैक्ट के अंदर नहीं होज्थिता है क्यों क्योंकि जैसे स्पर्म का एजए्फुलेशन होने वाला होता है तो एपैंस को बाहर निकाल लेता है क्यांड योग कुछ चीज आपस में सम्भोग कर रहे हैं और उसमें मेल पार्टे हैं वो क्या करें अपने इसको इसको सम्भोग 가지 करने जिसंको क्लियर कट ठीक है मैं NCRT नहीं पढ़ा पाया हूँ इस बार क्योंकि समय कम था लेकिन अगले बार के बैच में NCRT के एक लाइन को क्लियर करूँगा क्योंकि यदि NCRT पढ़ लेंगे तो पचास में से पचास कोईशन हम लोग एक्जाम में सरी कर गाएंगे ठीक है लेकिन आप लोग को डरना नहीं है मैक्सिमम पार्ट्स कवर किया है हमने बहुत ज़्यादा कोशिस कर रहा है कि मैक्सिमम चीजे कवर हो और इस बार भी बैटर होगा जितना समय है उसी में बेश्ट देने का कोशिस करते हैं हम लोग ठीक है ये हो गया संभोग व्यवधन अब हमारा है रसाइनिक सहेली नाम का टैबलेट है सहेली नाम का टैलेट है ना जो कि वो खाती है तो उससे क्या होता है कि अगर उनके भी संभोग हो भी जाता है तो वो क्या होता है कंसीव नहीं करती है प्रिगनेंट नहीं होती है तो यह तीनों एक प्रकार का क्या है गर्व निरोधक विदी है और में पता हुए!! तो यह तीनो जो आपशन पर किया उता है क सभी स्व cookie नियम पता है तो आप क्लासे बीजी कर खिंग तो खोश्ट चाहरा है ना कर दो है कि तदो हरा हि लाइक कर दें और स्थायाँ पर ठीक है ताकि हर एक बच्चає तक पहुंच सके है चलिए ये question तो आप लोगों पता होगा ये question तो आप सभी लोगों पता है कि निमनलिकित में से कौन सरुधिर वर्ग सर्वर गराही होता है सर्वर गराही मतलब क्या universal acceptor और A से acceptor यानि AB blood group कौन सा हो जाएगा AB blood group यही पूछता सर्वर दाता कौन सा होता है next question है पादपों को बैंथम एवं होकर ने कितने कुल में वर्गे कृत किया था तो दीकि बैंथम एवं होकर एक विग्यानिक थे जिन्होंने क्या किया था कि natural classification system दिया था यानि प्रकृतिक वर्गी करन पदिती को प्रकासित किया था अपने किस बुक में जैनेरा प्लांटेरम नाम के पुस्तक में ठीक है और इन्होंने क्या दिया था natural classification system यानि प्रकृतिक वर्गी करन पदिती दिया था और इन्होंने पादपों को कितने कुल में वर्गी करित किया था तो कुल मिला कि 202 family family यानि हिंदी में बोले तो कुल तो 2 से 2 कुल में वर्गी करित करा था तो अंसर हो जाएगा 202 कुल फिर आपको carolus lineage के बारे में ध्यान रखना है कि carolus lineage कि क्या दिया थे दूई जगत क्या दूई जगत वर्गी करन पदिती यानि प्रदी ठिडंड़ वर्गी के पितमा किसे कहते हैं वो के रोलख लेन गेर कर दिया थे फिर पांच जगत वर्गी करन से पदिति वर्गी कर में भत्यती यानि वह रह विटेकर साहब ने नाइटीन हड़ड सीङ्टी नाइए तो तीनों साइंटिस्ट के नाम आपको ध्यान रखने है, ठीक है, रहेच विट टेकर से रिलेटेड कोशन भी आया हुआ है, फाइब किंगनब क्लास्टिकर सिस्टम से, जो कि आपको मैं करवाने वाला हूँ, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट कोशन क्या है, कैंसर रोग के कारकों को कहते हैं, तो कैंसर जबर के पताया है कि ELIZA का क्या होता है HIV का क्या होता है AIDS का क्या होता है जी हां यह सब important है जो आपको ध्यान रखना है full form है तो ELIZA का क्या होता है Enzyme Linked Immunosorbent Assay जो की first option ही मैच कर रहा है तो हमारा answer क्या हो जाएगा Enzyme Linked Immunosorbent Assay हो जाएगा ठीक है फिर जलिए मैं पूछता हूँ आप लोगों से HIV का क्या होता है full form तो Human Immunodeficiency Virus होता है फिर AIDS का क्या होता है full form तो Acquired Immunodeficiency Syndrome होता है clear PCR का full form क्या होता है तो Polymerase Chain Reaction और भी कुछ-कुछ हैं जैसे ZIFT ZIFT का क्या होता है तो Zygote Intrafalopian Transfer IUT का Full Form क्या होता है तो Intra-Uterine Transfer होता है GIFT का Full Form क्या होता है तो Gamet Intrafalopian Transfer होता है तो इस सब आपको चीज़े याद रखनी है IUT का Full Form क्या होता है तो Intra-Uterine Devices होती है तो यह सब Full Form आपको मैंने Classes में करवा रखा है अभी तक में तो आपको यह सब चीज़े रिवाइस करते रहिए आप बैक वीडियो पर डे आपका Target कम से कम मेरे 5 लेक्चर को 1.5 एक्स पर आप लोग देखेंगे कितना पर 1.5 एक्स पर 5 लेक्चर को पर डे आप देखेंगे अभी से जितना भी समय में बचा हुआ है कवर करेंगे और आगे जो भी चीज़े बची यह दो जाले किसका मॉडल पेपर और प्रिवेस यह कुशन पेपर मैं सभी चीज़े कवर कर दूंगा अपने जानते पूरा कोसिस करूंगा ठीक है चलिए नेक्स्ट क्वेशन हमारा क्या पांच जगत वरगी करन में प्रोक्रियोटिक जीवों का किस जगत में स्थान मिला है तो यह कुशन वह बचे जोरूर बताएंगे जैसे कि मैं एक बार और बताता हूं यहां पर कैसे बताता हूं देखिए इसको थोरा सा जुम कर लेते हैं देन आपको क्लियर वीजिबल होगा क्लियर वीजिबल है ना ठीक है चलिए देखिए जो पांच जिगत वरगी करन है फाइफ किंग्डम जीबल के लिए तो पहला था मौनेरा दुसरा था प्रोटिस्टा तीसरा था फंगी चौथा था प्लाण्टाइ पाच मा था एलडिनेलिया ठीक है तो फूरे और आर्गेनीजम्स हैं उसमें से जितने भी प्रोकेरियोटिक उसको किसमें दे दिया था इसको किसमें में दे मिला था तो मोनेरा में मिला था किस में मिला था मैंने पहले भी बताया था किस प्रकार से कोशन बनते हैं कि मोनेरा में मिला था ठीक है अब उसी प्रकार से अगर और कोशन इस बार आने का होगा देखिए यह topic मेंने को important लग रहा है यहां से हो सके question आपके exam में देखने को मिल जाए तो आपको यह ध्यान रख लेना टेबल याद रखना है कि prokaryotic को किसमें भाटा गया है मोनेडा में फिर आपसे पूछ दे कि eukaryotic eukaryotic में तो सभी है प्रोटिष्टा प्लांटाई फंगी अनिमेलिया लेकिन eukaryotic unicellular eukaryotic हो और एक कोशिक किया हो तो उस जीवों को किसमें रखा गया है तो प्रोटिष्टा में रखा गया है किसमें प्रोटिष्टा में रखा गया है फिर आपका question आ जाएगा इस प्रकार से उकरियोटिक हो और multicellular हो लेकिन बहुक कोशिक किया हो और साथी साथ उसमें cell wall हो क्या हो cell wall हो और वो phototropic हो देख रहे कितना लंबा जा रहा है eukaryotic multicellular बहुक कोशिक किया है multicellular है ठीक है eukaryotic है उसके बाद cell wall भी है और उस वो phototropic है मतलब वो खाना खुद से बना सकता है तो वो कौन है plant है यही पूछ दे कि eukaryotic है multicellular है cell wall भी है लेकिन heterotropic है यानि आपना खाना खुद से नहीं बना सकता है उसमें chlorophyll नहीं है इसका मतलब वो कौन सा हो जाएगा fungi हो जाएगा फिर यही बोल दे कि eukaryotic हो multicellular हो और वो without cell wall हो मतलब उसमें cell wall नहीं हो जैसे कि animal cell में cell wall नहीं होता है कोशी का बित्ती नहीं होता है तो इस cancer क्या हो जाएगा animalia हो जाएगा तो इस प्रकार से question यहां से बनते हैं इस table से तो आपको मेरा कहना है कि table को ध्यान में रखिए याद रखिए क्योंकि जो बच्चा मेरे बात को याद रखेगा अगर मेरे बच्चे कम से कम हजार दो अजर बच्चे जदी देखते हैं मेरे lectures को regular basis पे 1500 बच्चे तो ऐसा नहीं है कि वह 1500 बच्चे सभी को याद हो जाता है उसमें से कम से कम 100-200 बच्चे जरूर ऐसे होंगे मेरे regular क्या करते हूं revise करते हूं कि अभी आपके पास समय है चार घंटा तीन घंटा रोग समय निकाल के revise कीजिए क्योंकि जब तक याद नहीं रहेगा चीज़े फिर आप वहां एक्जाम बनाओगे लगेगा कि सर पढ़ाय थे लेकिन मैं बना नहीं पाया फिर उसमें तो मैं दो करवा दिये और दस कोशन में जरूरी नहीं कि उद्धस में से कोई दोगा आही जाए लेकिन अगर मैं दस ही कुछ पांच को चुछन के कौनसेट को भी कवर करूं तो भाई हो सके कि अगर पांच में से दो भी तीन भी मिल सकता है क्यों कुछी पूरे कॉंसेप्ट को सेम कौनसेप्ट से मैंने कवर कर लिए जैसे अब यूब्लड पलड पर सिरीज में मिला करके तीक है अब लोग अभी समय है रिवाइस करते रहिए जितने बार जो जो जितना घिसेगा वह उतना रगेगा ठीक है अब भी से आप लोग ठान लीजें कि मतलब पर दे 2, 3, 4, 5, 5 लेक्षे पर देखिए रिवाइस करते रही है ठीक है तो बहुत ज़्यादा benefit मिलेगा चलिए यह भी question जो बच्चे लगाता रिवाइस कर रहे होंगे वो बना देंगे क्योंकि एक पर और question यह आला चुका है ATP का निर्मान mitochondria में कहा होता है तो देखिए जो mitochondria में यह क्या है mitochondrial membrane है और यह कौन सा membrane है inner mitochondrial membrane inner mitochondrial membrane मतलब अंत्रिक mitochondrial दिवार है ठीक है जिल्ली है और इसमें ही एक प्रकार का अंदर में क्या है matrix है क्या है mitochondria के अंदर जैसी यह mitochondria है यह inner है यह outer है तो इसके अंदर क्या होता है matrix होता है और यह matrix है matrix या अंदर गती एक प्रकार का system पाइद है जिसको हम लोग F node और F1 particle कहते हैं तो F node जो होता है वो बिल्कुल दिवार के होता है लेकिन F1 जो होता है वो कहां होता है F1 जो होता है वो matrix के अंदर होता है और यही F1 कन क्या F1 particle के ही अंदर क्या बनता है ATP का निर्मान होता है किसका निर्मान होता है ATP का निर्मान होता है और एक ATP बनने के लिए क्या-क्या ज़रूत है 1 ADP और 1 Inorganic Phosphate और 2 Hydrogen H Plus Ion क्या-क्या ADP plus Inorganic Phosphate plus 2 H Plus Ion देन 1 ATP बन जाता है ठीक है तो ATP का निर्मान Mitochondria में कहा होता है तो F1 कन में होता है F1 पार्टिकल में होता है क्लियर चलिए अब हम लोग next question पर आते हैं हमारा next question है ध्यान से देखिए इस question को मैंने इस question के example को भी discuss करा था ये class 12 के chapter number 1 के diagram से question आया हुआ है देख रहा है na NCRT से बिल्कुल NCRT से question है ठीक है मैं दिखाऊंगा कि भी NCRT से कहां से question है देखिए वही तो बता पाएंगे ने जो NCRT के line by line को पढ़े है देखिए मैं भी मतलब मैंने NCRT के line by line को पढ़ रहा है इसलिए मुझे पता चल जाता है कि ये question किस line से है और किस page से है किस chapter से है ये तक मैं बता सकता हूँ और मैं कोशिज करता हूँ कि NCRT के वो diagram और कुछ-कुछ question एक-दो question हर exam में आते है जो कि NCRT से बाहर हो जाते है और वो एक-दो-चे के चकर में क्यों हम पढ़े पहले अर्टालिस question को fix कर ले फिर वो एक-दो question भी ठीक हो जाएगा ठीक है चले एक question पढ़ते है ये जो आलू-अद्रक-अगेव-ब्रायोफाइलम तता जलकुम्भी में पाया जाने वाला काईक प्रवर्दों का ठीक करम है तो आपको याद होना चाहिए कि आलू में कौन सा होता है अद्रक में कौन सा होता है अगेव में प्रायोफाइलम में और जलकुम्भी में इसके लिए एक डाइग्राम आपके NCRT में दिया हुआ है ये वाला डाइग्राम और उसमें एक पगल सी यही लिखा हुआ है कि आलू में क्या पाया जाता है राइजोम होता है फिर अगेव में क्या होता है बल्बिल क्या होता है अगेव का बल्बिल होता है फिर ब्रायोफाइलम में परनकलिका है यानि लीफ पड होता है ये जो ब्रायोफाइलम है उसमें लीफ बड होता है और जल हैसिंथ यानि क्या जो जल कुम्भी होता है ना पोखर सब में उसी कुमली इंग्लिस में water hyacinth कहते हैं हिंदी में gel hyacinth कह रहे हैं उसमें क्या पया जाता है तो भू स्तारीका जिसको इंग्लिस में offset कहते हैं opposite कहते हैं यानि भू इस तारीका कहते हैं तो यह चीज़े आपको याद रहना है क्या आलू में आख अध्रक में परकंद जिसको इंग्लिस में राइजोम कहेंगे बल्बिल अगेव का बल्बिल फिर ब्रायो फाइलम में लीफ बड यानि पर्न का लिकाएं और यह जो वाटर जैसे set किया वा अब एक भी आदे तो आप clear कर सकते जैसे पहला ही उप्षने sequence में परन कलिका हो सकते हैं तो आलू का आख होता है ब्रायोफाइलम का पर्न कलिका होता है और जलकुंभी का भू इस तारीका होता है clear तो इस तरीके से आपको चीज़े याद रखनी होंगी clear हो गया ना? चलिए next question पर आते हैं हम लोग next question है हमारे red data पुष्टक में आकड़े होते हैं red data पुष्टक उसको लिखा जाता है red data नाम का एक पुष्टक है जिसमें कि उसका आकड़ा को दर्साया जाता है जो भी जी जो भी जाती है जुसका की extinction होने वाला है वो विलुप्त होने वाले हैं संकट में हैं अब उनका विलुप्त हो जाएगा अगर उनको प्रिजर्व नहीं किया जाए उनका नहीं किया जाए उनका संडरक्षन नहीं किया जाए तो वह क्या होगा उनका विलुप्त हो जाएंगे क्या होंगे विलुप्ध हो जाएंगे ठीक है तो जो भी संकट मई जाती होते हैं उनका नाम किसमें दिखा जाता है रेड़ डाटा पुस्तक में लिखा जाता है clear तो सभी को clear हो गया ये भी question रेट एड़ एंटा पुष्तक आर्वह में किस può लिखा जाता यह संकर महीं जातियों को लिखा जाता है clear चलिए अब हमारा क्या हो गया 2020 का समात हो गया अब हमारे पास बचा क्या हमारे पास बचा एक previous year question paper जो भी मैं पढ़डे दो-दो classes ले लेके cover करूँगा और आप देखिए टेलिग्राम को जो join करने बोलता हूँ मैं खुद के लिए नहीं आपके लिए ही बोलता हूँ कि टेलिग्राम यदि आप join मत किजे आप subscribe channel को क्योंकि हो सके आपका अगर मन है क्योंकि subscribe करेंगे देखिए आप हर तरीके से bell icon को जो कि आएगे आपके पास notification पहुचाए कि नहीं class आ रही है इसके लिए आपको दो ही काम करना होता है या तो आप channel को subscribe करके bell icon को on कर लिजे all वाली section में जाकर करके मन है तो अगर आपको लगता है यह नहीं भाईया इसके channel को क्यो subscribe करेंगे तो मत करिये भाईया आप कम से कम telegram को चाकर के join कर लिजे ना उदीते केटमी को वहां से आपको notification मिल जाएगा क्योंकि जब तक notification नहीं मिलेगा तो आपके पस classes नहीं आएंगे फिर आपको अचानक बात में क्लासे आई हुई है फिर एक साथ बहुत सारा class हो जाएगा फिर आप उसको cover नहीं कर पाएंगे ठीक है बस बात यहीं होता है ठीक है और आप यदि नहीं subscribe करोगे तो बहुत सारे बच्चे है subscribe करने वाले मैं सब्सक्राइबर के पीछे कभी नहीं भागता हूँ ठीक है अगर genuine content दूँगा original content दूँगा तो बच्चे खुद खुद subscribe करेंगे क्योंकि उनका जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उनको notification का जुरूत होता है actually में बात ऐसा होता है ना कि अगर notification नहीं आए तो लगाता है कुछ दिन बाद आपको पता है यही तीन दिन बाद आप देखेंगे इस class को तो अभी तक में तीन दिन में पांच classes और ले चुका होंगा तो आपके लिए वो backlog बन गया ना इस प्रकार से अगर notification आता है तो टेलिग्राम पर यह होता है ना कि जैसे मान लीजे आज का class 10 बजे रात में अप्लोड हो रहा है 9 बजे के जगा क्योंकि classes record करने में थोड़ा लेट हो गया समय लगता है ना थोड़ा इसलिए लेट हो गया तो मैं टेलिग्राम पर पहले ही अपडेट कर देता हूं कि थोड आज class लेट होगा आप लोग ready रहिएगा ठीक है तो चलिए हम लोग मिलते हैं कल के morning वाले class में ओके बाबाए गुट नाइट